Hello guys, welcome back to my channel. तो जैसा कि आपको पता है SSC CGL 2022 का कल ही ANSWER KEY रिलीज़ हो गया है। तो कल मैं वीडियो नहीं बना पाया क्योंकि मेरा आवाज़ डाउन था। वैसे तो आज भी डाउन ही है, but still I am making the video. तो इस वीडियो में मैं अपना रॉ एंड NORMALISED SCORE आपके साथ शेयर कर दूंगा। एंड अगर आपको चेक नहीं करने आता तो ये भी बता दूंगा कि आपको अपना रैंक एंड NORMALISED SCORE कैसे रैंक आईक्यू पे आप देख सकते हैं। इसी के साथ सेफ स्कोर भी आपको बता दूंगा PRELIMS को क्वालिफाई करने के लिए। एंड MAINS का MOCK TEST जो हमने प्री में किया था वो अगेन MAINS के लिए कब से शुरू करेंगे उसका भी एक, अ, डेट बता दूंगा आपको। तो चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो पहले बात कर लेते हैं MAINS के MOCK TEST सीरीज़ के बारे में। तो अगर आप मेरे साथ PRELIMS में बने थे तो आपको याद होगा कि मैंने PRELIMS में वन मंथ तक एक टेस्ट सीरीज़ कंडक्ट कराया था, जिसमें मैं आपको डेली एक टारगेट देता था एंड उसको आपको अटेंड करना होता था। And at the end of the day मैं आपको आपका रैंक लिस्ट प्रोवाइड कर देता था, जैसे कि आप अपने आप को दूसरे अपने फ्रेंड्स के साथ एसेस कर पाए कि आप कहाँ पे स्टैंड करते हैं एंड आपको कहाँ पे इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं सारे ही टेस्ट का ओवर, अ, ओवरऑल मैंने twenty two twenty five test करवाया था, तो उसका सारा का मैंने रैंक शेयर किया था। बाकी आपको अगर आप ऐसे अटेंड करते हैं तो आपको, अ, मतलब मन भी लगा रहेगा एंड आपको पता भी चलते रहेगा कि आप कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं ओवरऑल सबके साथ। तो ये फ्री टेस्ट है, तो इसमें आपको ज्वाइन करने के लिए बस कुछ नहीं करना है, मेरे ग्रुप को ज्वाइन करना है एंड बाकी का इन्फॉर्मेशन मैं अपने टेलीग्राम के चैनल पे बता दूंगा कब से टेस्ट होगा एंड आपको कैसे अटेंड करना है। बाकी अगर टेस्ट सीरीज़ के डेट के बारे में बात करें तो स्टार्ट ऑफ जनवरी 2023 से स्टार्ट कर दूंगा मैं। ये वीकेंड्स पे होगा, सैटरडे एंड संडे पे। तो चैनल पे अगर नहीं ज्वाइन किया अभी तक मेरे टेलीग्राम चैनल को तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। तो रैंक आईक्यू पे जिन्होंने चेक नहीं किया अब उनके लिए वीडियो है, तो कैसे चेक करना है मैं वो आपको बता देता हूँ। तो उसके लिए भी आपको नीचे मेरे टेलीग्राम चैनल पे दो लिंक मिलेगा। तो फर्स्ट लिंक है आपको अपने ANSWER KEY खोलने का एंड सेकंड लिंक है आपको अपना rank and NORMALISED SCORE check करने का। तो मैं आपको सारा process in a brief way बता देता हूँ। तो पहले आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन होके ये जो ऊपर वाला लिंक है उस पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे आपका डिटेल्स फिल करने के लिए बोलेगा, तो आप अपना डिटेल्स फिल कर लीजिएगा। तो पहले अगर मैं अपना डिटेल्स फिल कर लूँ, यहाँ से मैंने अपना डिटेल्स फिल कर लिया है। यहाँ से आपको सिंपली लॉगिन करना है एंड देन लॉगिन करने के बाद आपको ये प्रोसेस तो पता ही होगा अपना ANSWER KEY खोलने का। आपको बस click here to generate it पे क्लिक करना है एंड ये आपका ANSWER KEY आपके सामने खुल के आ जाएगा। तो इसको आपको क्रोम में खोल लेना, ओपन इन ब्राउज़र कर लीजिएगा या यहाँ से। एंड यहाँ से ओपन इन ब्राउज़र में करने के बाद आपको सिंपली ऊपर आपको एक लिंक दिखाई दे रहा होगा, उस पर क्लिक करना है। एंड ये जो लिंक है आपको सिंपली इसको यूआरएल बोलते हैं इसको, तो इसको कॉपी कर लेना है। एंड देन कॉपी करने के बाद सिंपली बैक आना है एंड बैक आने के बाद वापस मेरे टेलीग्राम चैनल पे आ जाएंगे। एंड यहाँ पे आपको जो दूसरा लिंक दिख रहा है रैंक आईक्यू का, उस पर क्लिक करेंगे।
एंड ये थोड़ा प्रोसेस होने में टाइम लगेगा क्योंकि इसमें काफ़ी लोड रहता है। एंड जो आपने कॉपी किया है उसको सिंपली यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद अपना कैटेगरी चूज़ करेंगे, मेरा ई डब्ल्यू एस है, हॉरिजॉन्टल में नन रहने दीजिएगा। एंड पासवर्ड में आप कुछ भी सेट कर सकते हैं, जैसे मैं one two three four set करता हूँ, आप भी अपना कुछ भी सेट कर सकते हैं ऐसे ही। एंड यहाँ से सिंपली सबमिट कर देंगे। तो यहाँ से खुल के आ जाता है मेरा स्कोर कार्ड वाला पेज। तो ऐसे ही आप अपना भी खोल सकते हैं। तो फाइनली अगर मेरे स्कोर कार्ड के बारे में बात करें तो मेरा मार्क्स आपके सामने है। मैंने टोटल 85 अटेम्प्ट किया था एंड 15 मैंने स्किप किया था, जिसमें कि 71 राइट हुए एंड 14 रॉन्ग, 14 रॉन्ग हो गए। सो, मेरा जो फाइनली रॉ स्कोर बना आफ्टर डिडक्टिंग नेगेटिव वो बना 135 मार्क्स। एंड अगर आप मेरे एनालिसिस का वीडियो, जो मैं एग्ज़ाम के बाद जो एनालिसिस वीडियो बनाता हूँ, उसको एक बार खोल के आप चेक कर लीजिएगा। इसमें से अगर आपको कुछ भी लगे कि हाँ मैं उस समय कुछ और बोला था, यहाँ पे कुछ और है, तो आप वहीं से मेरे को अनसब्सक्राइब भी कर सकते हैं। बाकी मैं अपने एनालिसिस वीडियो के साथ काफ़ी ऑनेस्ट रहता हूँ, आपको अभी पता चल जाएगा। जैसा जैसा मैंने बोला था सब कुछ वैसा ही किया था। मैंने अपने एनालिसिस वीडियो में ही बोल दिया था कि मेरा one thirty to one thirty to one thirty five के बीच में स्कोर आएगा, तो आपके सामने ये 135 का स्कोर। बाकी सेक्शनल में भी मैंने जैसे जैसा बोला था कि जनरल इंटेलिजेंस में मैंने 25 अटेंड किया है एंड बाय गॉड ग्रेस सारा सही होगा, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारा सही हुआ। एंड बाकी जनरल अवेयरनेस में मैंने 13 अटेंड किया था, जिसमें कि 8 राइट हुआ, 5 रॉन्ग हुआ। एनालिसिस वीडियो में मैंने बोला था कि 5 राइट हो सकता है, बट यहाँ पे 3 ज़्यादा तुक्का लग गया मेरा, तो 8 राइट हुआ एंड 5 रॉन्ग हो गया। बाकी स्कोर जो बना 13.5 एंड जनरल इंटेलिजेंस में full score 50 out of 50। And quantitative aptitude में मैंने पहले ही बोला था कि 2-4 मैंने तुक्का मारा है, तो वैसा ही हुआ। 18 क्वेश्चन मैंने 100% एक्यूरेसी के साथ बताया था, तो सारा सही हुआ है। एंड 4 क्वेश्चन मेरा रॉन्ग हो गया, तो 34 स्कोर बना। एंड इंग्लिश में I am little bit disappointed क्योंकि I was expecting 3 गलत हो सकता है, बट यहाँ पे 5 गलत हो गया। एंड जो मेरा इंग्लिश में जो रॉ स्कोर बना वो 37.5 बना। ऐसे ही आप अपना भी चेक कर सकते हैं। एंड यहाँ से आप देख सकते हैं ये मेरा ही ANSWER KEY. एंड अगर मेरे रैंक एंड NORMALISED SCORE के बारे में बात करें तो यहाँ से आपको ऊपर आ जाना पड़ेगा एंड यहाँ से आपको दिख रहा होगा चेक your rank, तो यहाँ पे मैं अपना क्लिक करता हूँ। एंड जो पासवर्ड आप स्टार्टिंग में फिल किए थे 1234, आपको सिंपली वही फिल कर देना है यहाँ से। तो यहाँ से आपके सामने ये पेज खुल के आ जाएगा, ये मोहतरमा आ जाएगी। तो आपको इसको कुछ नहीं करना है, कट कर देना है यहाँ से। एंड यहाँ से rank based on your raw marks, तो यहाँ से आपको दिख जाएगा। अ, अभी तक टोटल फिल किए हैं one lakh twenty thousand plus data fill हो चुका है, जिसमें कि मेरा रैंक 19,000 समथिंग चल रहा है।
एंड यहाँ से category rank out of twenty eight thousand aspirants मेरा कैटेगरी रैंक साढ़े छः हज़ार चल रहा है। And shift wise rank six sixty चल रहा है out of three thousand something. And shift category rank ये ऐसे ही आप अपना भी सब कुछ चेक कर सकते हैं। बाकी यहाँ से शिफ्ट एवरेज सब कुछ आपको दिख जाएगा, टॉपर स्कोर एवरीथिंग। एंड ये Normalised SCORE के बेसिस पे है। एंड फाइनली अगर मेरे Normalised SCORE के बारे में बात करें तो आपको सिंपली नीचे आ जाना पड़ेगा। एंड यहाँ से नीचे में अगर आप स्क्रॉल कर करके आएंगे तो आपको मेरा डेट ऑफ एग्ज़ाम फिफ्थ के थर्ड शिफ्ट में है, तो यहाँ से दिख रहा होगा। एंड ये मेरा raw score and normalise score 138.47। May be मेरा शिफ्ट ईजी रहा होगा इसलिए कम नॉर्मलाइजेशन में बढ़ रहा है। बाकी आपका कितना बढ़ रहा है एंड आपका क्या रॉ स्कोर है आप कमेंट डाउन कर देना। बाकी जो भी ये मेरा स्कोर है ये कोई एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्कोर या फिर एक पुअर स्कोर नहीं है, ये एक एवरेज स्कोर है जिसमें कि प्री इजीली निकल जाएगा। तो इसमें अगर आपका भी अराउंड इसके मार्क्स है तो आपको बिल्कुल लोड लेने का ज़रूरत नहीं है। एंड मेंस पे अपना पूरा फोकस बना के रखना है, क्योंकि प्री का जो कट ऑफ है वो मैं आपको आगे बता ही देता हूँ।
सो if you remember मैंने आपसे डेटा कलेक्ट किया था on the basis of attempt and आपको रफली एक रॉ स्कोर बताया था कि कितना जा सकता है रॉ स्कोर के अकॉर्डिंग कट ऑफ। तो I am still standing by my words and इसी के साथ मैं अपना Normalised SCORE ऐड करके आपको बताने वाला हूँ कि PRELIMS के लिए क्या स्कोर सेफ रह सकता है एंड कितना मार्क्स के ऊपर आप डेफिनेटली मेंस को आप लिखने वाले हैं। तो जनरल के बारे में बात करूँ तो raw score one one hundred fifteen right है। एंड इसमें अगर Normalised SCORE में अगर आपको बताऊँ कि क्या जाएगा तो इसमें 120 मार्क्स प्लस वाले 100% सेफ है मेरे अकॉर्डिंग। एंड ओबीसी का 110 marks plus after normalisation 100% safe है। ईडब्ल्यूएस के लिए 105 मार्क्स प्लस 100% सेफ है। एसटी के लिए 80 मार्क्स प्लस एंड वहीं एससी के लिए 92 टू 93 मार्क्स प्लस अगर आपका है तो आफ्टर नॉर्मलाइजेशन तो आप 100% सेफ है एंड मेंस को लिखने वाले हैं। एंड अगर if you are not agreeing with me and आपका कुछ और ओपिनियन है तो आप नीचे कमेंट डाउन कर सकते हैं कि नहीं इसका कट ऑफ गलत है, इसका कट ऑफ गलत है एंड ये रह सकता है, उसका क्या रीज़न है, आप नीचे वो भी कमेंट डाउन कर देना। बाकी इसके ऊपर है तो मेरे अकॉर्डिंग आप 100% सेफ है एंड मेंस को लिखने वाला है। एंड अगर इसके नीचे भी है तो आपको मेंस का प्रिपरेशन करना चाहिए, इसको देख के कोई बड़ा फैसला आपको नहीं लेना चाहिए एंड आपको मेंस का प्रिपरेशन में लगे रहना चाहिए। बाकी इसके ऊपर है तो आप 100% मेंस को लिखने वाले हैं। एंड इसके बाद आप टाइम वेस्ट मत कीजिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ का वीडियो बार-बार देखने के लिए। बाकी आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you and bye bye.